हेलो दूस्तों मेरा चैनल में आपका स्वावत है आज मैं सिंपल व्लाउज की कटीन करना बताऊंगे बहुत यसान तरिके से अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेर कमेंट और चैनल को सस्क्राइब जरू किजिएगा मेरे पासे असी सिंटिम्टे कप्रे है और यह नाप है सबसे पहले में आप लोंगे यह बाउज की नाप ले रहना बाउज की लेंट बाउज की लेंट है बाँज की लेंट है बाँज लूए है यह यह की बाईज के लिंग जरू Sut nhiुति है तो जरीा सरकिप इसाट एर की जेका 5D बाईभ में जल में बाईखवकbon मैं अल्माल को सबसे भीज हो एर बाईळ सीक्ते है जएवकपढ़ ऑचने है तो बाईभ में है कि अगले का नाप है साथ इंच कंबर है बारा इंच यानी चोबीस इंच बहुत थी छोटे साज के बलाग त्यार करना है सबसे पर ले इसे थैलाना है है तिस इंच का बलाओ त्यार करना है सबसे पज़र में इस परका इसे पूल करना है सारे साथ इंचिस की चोर आई है देद इंच एश्टा ले रहे हैं मार्जिन के लिए एवा से इसे कटिन करना है इस परकारी से पूल करना है कि इसकी लेंद है बारा इंच यहाँ पर देड़ इंच एश्टा ले रहे हैं मार्जिन के लिए और चेश्ट है सही साथ इंच देड़ इंच यहाँ पर भी इश्टा है मार्जिन के लिए शूल्डर दास इंच है यहाँ पर पाच इंच पर निशान लगाऊंगे यहाँ पर देले का निशान है तीं इच पर देले की लंबाई छे इंच है इस पर दार इसे यहाँ पर मिलाना है यहार मूल का निशान है यहां पर भी छे इंच पर लगाना है इस पर दार से और यहाँ पर एक इंच पर गुलाबन देना है दोस्तों जैसे मैं कर रही हूं इसी परकार आपको भी करना है इस परकारे से मिला देना है यह हमारी चेस्ट की चोड़ाई है यहां पर टेर इंच इस्टा लिए हमार दिन के लिए बहुत ही छोटा साइज के बलाओ त्यार करना है इस इस परकार से कि बलाओा इस परकार करी करना है कि बलाओा इस परकार से धस्टा करेसे si परकार दो exposing इस penny अग़ा है करें इसे भी काट करना है बहुत थी असान तरीखे से मैं बता रहे हैं अच्छे से देखे और समझें और यहां से कटिन करना है यह मेरा पिछे वाला पला हो गया और यह आगे का पला है झाला आगे पिए देखे वाला पला है यहां पे अब दिसान लगाना है इस परकार से निसान लगाना है इस परकार से निसान लगाना है इस परकार से लगाना है इस परकार से शहाँजाना है कि मेरा आगे का परवाकट की तैयार हो गया और ये पीछे का है पीछे का है पीछे का गला एंगा रहा लिंच्या यहां दस इंच पे निशान लगाएंगे थोड़ा छोटा करना है इसे भी इस परकार्शियां के मिलाना है यहां पीछे का लाव इसके तैयार हो गया यहां पी भी डोट का निशान लगाना है और यहां पी भी लगाना है इस पर कर से कैक अनो ही अब बाजू की नाप लेनी है और बाजू की लंबाई तीन इंच है, अब जो ये बच्चा हुआ पपड़ा है, इसे इस प्रकार से फोल करना है, फिर इसे चोथाई बार में फोल करना है, तीन इंच मेरा बाजु तयार करना है, और यहाँ पर एक से देर इंच इस्टा ले रही है, जो अंदर मोड के लिए, और यहाँ पर भी थोड़ा सा इस्टा है, जो सिलाई में जाएगा, इस परकार से इसे कटिन करना है, यह मेरा बाजु भी कट गया, अब इस में डोड़ी निकालूंगी, यह मेरा पर की एंग्ण, पर यह वात्वी लूप, यह पर दे रही है, यह विले की पर दिया, मेरा पलाव कटकी तेयार हो गया अगर मेरा वीडियो आचा लेगा तो कमेंट में जावर बताइएगा में दिमने इस वीडियो में तब तक के लिए धन्याद